दाड़ी मुचों के बालों को वस्ट करने लिए कौन सा फेस्ट वस्ट यूज किया जाता है आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं आई गाइस आईए मंदिल बलक्रम नो माझनल जो यंग बॉइस हैं जो मैं हैं उन्हें लगता है कि हम कोई गलत फेस्ट वस्ट कर रहे हैं जिसे हमारी जाड़ी की गरूद कई ने कई पोस्ट लोग हो रही है यह पर दाड़ी के बाल जड़ है तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला कौन सा फेस्ट वस्ट सबसे बैस्ट होता है जो आपके डाड़ी को काली घनी मोंटी एंड डाड़ी को घ अची रहें तो यह अगर आपको साथ भी ऐसा हो रहा है आपको इसे गलत फेस्ट यूज करते हैं या पर कोई से गलत तो यूज करते हैं तो आप यह वीडियो पूरा जहूँ दे के मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि एक नाच्टर्ल ऐसा फेस्ट पोस्ट बताने मलाओं जिसके यूज करने से आपकी दाड़ी की सारी प्रब्लम्स जड़ से कतब हो जाएंगे तो सब कुछ छोड़के एक फेस पोस में आपको बताता हूं आप घर पर ही उसका यूज कर सकते हैं आपको एक पका हुआ नेवू लेना है पका हुआ नेवू का आप कगल के लिए ओसके कर सकते हैं उसका यूज कर सकते हैं इससे आपके फेश पर थोड़ी जलन नो पड़िकिन दाड़ी में नहीं पढ़ते हैं लेकिन प्रती फोड़ीसे टेमर्टी श्रद्र उस्टाइप हृष्ज अनि ऊहारीज के ऊंछे न कियां शूजerek भ्रादम्स ही च्बोट जाते हैं वह बिनकलना कि निकलना को जाती है तो इसे अच्छा फेस बिबेक्ट्स यह आपके पिंपल्स निकलना इस्टार्ट हो जाते हैं या पिर आपके जाड़े की रोद बहुत कम हो जाती तो यह कॉसंस अगर आपके माइंड में है तो आप इस ट्रीट्मेंट का यूज करें आपको निवू लेना या पर आपका निवू के जूस एक प्लेट में लेना आप टाजा निवू कर सकते हैं जितना पेसे आप लगाते हो लागते हुए ऑसशी नभे 100 रुपीज आजाएंगे समय आजाएंगे जिससे आप चाहू तो पचास दिन यूज कर सकते हो एक निवू सब्सक्राएं ये टीट्मेंट आपको फोलो करें ये टीमेंट आपको 100 परसं यही टीट्मेंट यूज करता हूं जिससे मेरी दैडी के बाल और भी ज़्यादा काले होते चले जा रहा है तो आप इस टीट्मेंट को फोलो करें उम्मेद करता हूं वरे वीडियो वच्छे लाइक करें कमें करें सेर करें चैनल को सब्सक्राइब जरू करें थैंक्यों वचे वीडियोा कि मेरी उसे करें भी जाइक करें तो माएं़ करें मूर्मेन के लाद कि बाल स्टर गेंट करें देस parents of the चैनल टिस ए लादे ।ो कि व accum्ल टार पादे सिए inj हैं वादेसली सब्सकी है चैनल थे व जाये वां ज लूनल